नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करने वाले हैं KVS PRT के बारे में। इसका Latest Update क्या है दोस्तों आपको बताने वाले हैं, और साथ ही साथ आपको बताएंगे इसका रिजल्ट कब तक आ सकता है, कट ऑफ कितना रह सकता है। तो जो भी जानकारियां हैं आपको हम देने वाले हैं, आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वही अगर बात करें हम इसके अपडेट्स की, तो हाल ही में एक नोटिस जारी किया गया है जहां पर आपको साफ तौर पर पीआरटी के बारे में बताया गया है, ठीक है। इसमें बताया गया है कि पीआरटी में जितने भी कैंडिडेट्स हैं सिलेक्टेड, इनके प्रमोशन की बातें इसमें की गई है, ठीक है। इनके प्रमोशन की बातें इसमें की गई है। पीआरटी में पहले से सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की, जैसा कि दोस्तों बताया गया है कि 20 सितंबर के पहले पहले आपका रिजल्ट्स आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर आपने हमारा पिछला वीडियो देख रखा होगा तो आपको हमने बता रखा है कि 15 से 20 सितंबर के बीच में आपका रिजल्ट्स देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये चीज़ हमने आपको पहले भी बता रखा है, तो आप समझ सकते हैं कि जो भी जानकारी हम आपको देते हैं बिल्कुल सही देते हैं, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं इस चीज़ को देखकर। भाई अगर हम बात करें दूसरे अपडेट्स की, तो भैया अपडेट ये है कि इसका जो वैकेंसी है पीआरटी का, यह इंक्रीज़ हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, संभावनाएं जताई जा रही हैं कि आपका जो पीआरटी का वैकेंसी है इंक्रीज़ हो सकता है, इंक्रीज़ होने की पूरी पूरी संभावनाएं जताई जा रही है, ठीक है। और ऐसे में हम आपसे कहना चाहेंगे मेरे भाई कि आप अपनी तैयारी को बरकरार रखिए। इंटरव्यू की तैयारी जो है आपकी, ठीक है, इंटरव्यू की जो आपकी तैयारी है इसे आप करते रहिए, और जो भी इसका अपडेट्स होगा हम आपको बताएंगे। और अगर बात करें हम इसके कट ऑफ की, इसका जो कट ऑफ है दोस्तों कितना रह सकता है, तो आइए इसके बारे में भी आपको बता देते हैं। भाई अगर हम बात करें इसके कट ऑफ की, तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि हम कुछ भी बता देंगे कट ऑफ, तो ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई। जो भी जानकारियाँ आपको देते हैं सारी चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद वो चीज़ निकालते हैं और वही आप तक शेयर करते हैं, ठीक है। और मेरा जो कट ऑफ है दोस्तों 99.9% सही होता है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो जितने भी कट ऑफ हमने आपको पिछले बत, पीछे के वीडियो में बता चुके हैं, जिस भी भर्ती के कट ऑफ बताए हैं वह लगभग 99.9% सही हुआ है। शायद ही एक दो का गलत हुआ होगा और बाकी सभी का सही हुआ है, ठीक है। तो ऐसे में आप चीज़ें देख सकते हैं। और अगर बात करें हम KVS PRT के कट ऑफ की, तो भैया देखिए, अगर बात करें इसके कट ऑफ की, तो इसका कट ऑफ हम आपको बता देते हैं। यूआर कैटेगरी में आपका जा सकता है 118 से 120, ठीक, 118 से 120 यूआर कैटेगरी में जा सकता है। ओबीसी कैटेगरी में आपका जा सकता है 112 से 115, इसके बीच में ही देखने को मिलेगा, ठीक है, या फिर इससे कम भी जाएगा, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं जा सकता है। जितने भी कट ऑफ बताएं इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, इससे कम ही देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी में 110 के अंदर ही देखने को मिलेगा आपको। आइए बात कर लेते हैं अगले कैटेगरी की। आपका अगला कैटेगरी आता है एसटी। एसटी की बात कर लेते हैं मेरे भाई। एसटी का जो कट ऑफ बनेगा आपका 102 के अंदर ही देखने को मिलेगा, ठीक है, 102 नंबर के अंदर ही देखने को मिलेगा आपका एसटी का कट ऑफ। और अगर बात करें ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ बनेगा 115। और वीएच कैटेगरी की बात करें तो वीएच कैटेगरी में आपका बनेगा 88 से 90, इसके बीच में ही आपको देखने को मिलेगा या इससे कम ही देखने को मिलेगा, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, ठीक है। और अगर बात करें ओएच की, तो ओएच में बनेगा दोस्तों आपका 90, इससे कम ही देखने को मिलेगा। और अगर बात करें हम एक्स सर्विसमैन की, तो एक्स सर्विसमैन की अगर बात करें तो 75 से 78 तक देखने को मिल सकता है इसके बीच में, ठीक है। तो भैया कुछ इस तरीके का कट ऑफ रह सकता है। अब ऐसा नहीं है कि दोस्तों कि हर वीडियो में हम आपको अलग-अलग कट ऑफ बताते हैं, भाई हम एक ही कट ऑफ पर कायम रहते हैं। सारी चीज़ों का एनालिसिस करने के बाद जो कट ऑफ निकालते हैं वही आप तक बताते हैं। तो कट ऑफ यही रहने वाला है। अगर आपको लगता है सर नॉर्मलाइजेशन में आपके आ, मेरे मार्क्स बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे इसमें, तो भैया देखिए हम आपसे कहना चाहेंगे नॉर्मलाइजेशन में आपके मार्क्स बढ़ेंगे और नॉर्मलाइजेशन होगा ही होगा, क्योंकि जो आपका एग्ज़ाम हुआ था शिफ्ट वाइज में हुआ था और शिफ्ट वाइज में नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अप्लाई की ही जाती है, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन होगा और कितने मार्क्स आप आपके बढ़ सकते हैं नॉर्मलाइजेशन में, कौन से शिफ्ट में कितने मार्क्स बढ़ सकते हैं डिपेंड करेगा प्रश्नों के लेवल पर, ठीक है। कितना मार्क्स बढ़ सकता है आपका कौन से शिफ्ट में, अगर इसका वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल पर अपलोड कर दिया गया है, ठीक है। 2-3 दिन पहले ही हमने इसके बारे में आपको बता दिया था वीडियो के माध्यम से, ठीक है। तो आप हमारे चैनल पर विजिट कीजिए, चैनल पर विजिट किए दोस्तों, और उसके बाद आप वीडियो देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं मेरे भाई सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। उम्मीद करते हैं मेरे भाई सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर नए पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लाइक कर देते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए मेरे भाई, ठीक है। तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।